चलिए आरसीसी का अगला भाग शुरू करते हैं। अभी तक हम क्या पढ़े हैं? अभी तक हम पढ़े हैं वर्किंग स्ट्रेस मेथड का सिंगली रेनफोर्स कंक्रीट बीम का एनालिसिस और डबली रेनफोर्स कंक्रीट बीम का एनालिसिस। एनालिसिस में क्या किया है, हम मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस निकालना जाना है कि मोमेंट ऑफ रेजिस्टेंस क्या होता है और उसको कैसे निकालते हैं। आगे का हमको पोर्शन पढ़ना है लिमिट स्टेट मेथड का, और आरसीसी का मेन पोर्शन आपका यही दूसरा भाग है लिमिट स्टेट मेथड। आपके एग्जाम में नब्बे परसेंट आएगा लिमिट स्टेट मेथड से और दस परसेंट आएगा वर्किंग स्ट्रेस मेथड से। और वर्किंग स्ट्रेस मेथड का दो चार न्यूमेरिकल और लगाएंगे हम, अच्छे अच्छे न्यूमेरिकल। उसके उससे पहले हम शुरू करते हैं लिमिट स्टेट मेथड। तो लिमिट स्टेट मेथड में हम पहला शुरू करेंगे अभिलाक्षणिक सामर्थ्य। क्या होता है आपका? कैरेक्टरिस्टिक्स स्टेटिक्स strength, यानी अभिलाक्षणिक अभिलाक्षणिक सामर्थ्य। अब देखिए अभिलाक्षणिक सामर्थ्य क्या होता है? अभिलाक्षणिक सामर्थ्य होता है, देखिए अभिलाक्षणिक सामर्थ्य हम डिफिनीशन डिफिनीशन नहीं लिख रहे हैं, हम बोल दे रहे हैं, आप लोग लिख लीजिएगा डिफिनीशन, समझिए, हम उसको क्लियर कट एकदम अच्छे से समझा देंगे। अभिलाक्षणिक सामर्थ्य समझिए, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य वह सामर्थ्य होता है जिसमें पंद्रह सेंटीमीटर घन का नब्बे परसेंट आर्द्रता पर अट्ठाईस दिन के बाद जो संपीड़न सामर्थ्य निकलते हैं उसमें पंचानवे परसेंट सैंपल पास होना चाहिए, सिर्फ पाँच परसेंट सैंपल फेल होने की अनुमति दिया जाता है। आपको नहीं समझ आया होगा, समझा रहे हैं आपको। एक क्या लेना है आपको, घन लेना है, इसको हम लिख दे रहे हैं, लिख दे रहे हैं, ठीक है। अभिलाक्षणिक सामर्थ्य, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य वह सामर्थ्य होता है होता है जिसमें जिसमें पंद्रह सेंटीमीटर घन का पंद्रह सेंटीमीटर घन का नब्बे परसेंट आर्द्रता पर अट्ठाईस दिन का अट्ठाईस दिन बाद संपीड़न सामर्थ्य निकालने पर संपीड़न सामर्थ्य निकालने पर निकालने पर पंचानवे परसेंट सैंपल यानी प्रतिदर्श, पंचानवे परसेंट सैंपल प्रतिदर्श पास होना चाहिए, पास होना चाहिए।
यानी हम कह सकते हैं कि पंचानवे परसेंट पास होना चाहिए, तो फेल होने के अनुमति परमिशन हम कितना देंगे, सिर्फ पाँच परसेंट सैंपल आपका फेल होना चाहिए। ये आपका क्या होता है, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य। जैसे समझिए हम लिखते हैं एम ट्वेंटी, तो इसका अभिलाक्षणिक सामर्थ्य क्या होता है आपका ट्वेंटी। और अभिलाक्षणिक सामर्थ्य को किससे दिखाते हैं हम देखेंगे, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य को दिखाएंगे हम एफ से। किससे दिखाएंगे, एफ से। तो उसके पर <coughs> समझते हैं, जैसे एम ट्वेंटी हो गया तो एम ट्वेंटी का अभिलाक्षणिक सामर्थ्य क्या होगा, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य होगा आपका ट्वेंटी न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। क्या हो गया आपका एम ट्वेंटी फाइव, तो अभिलाक्षणिक सामर्थ्य कितना मिलेगा, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य ट्वेंटी फाइव न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। यानी ये जो होता है ट्वेंटी और ट्वेंटी फाइव, यही <coughs> यही क्या है आपका अभिलाक्षणिक सामर्थ्य। इसी तरह आपका ये तो कंक्रीट के लिए हो गया ट्वेंटी, ये तो ग्रेड कंक्रीट का है। इसी तरह आ गया आपका स्टील का, जैसे एफ ए दो सौ पचास, इसका अभिलाक्षणिक सामर्थ्य कितना मिलेगा, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य कितना मिलेगा, दो सौ पचास न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। इसी तरह आएगा आपका एफ ई चार सौ पंद्रह, तो इसका अभिलाक्षणिक सामर्थ्य कितना मिलेगा, चार सौ पंद्रह न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। तो अभिलाक्षणिक सामर्थ्य को हम किससे दिखाएंगे समझिएगा, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य को दिखाएंगे स्मॉल एफ से, तथा कंक्रीट के लिए अभिला <coughs> कंक्रीट के लिए अभिलाक्षणिक सामर्थ्य होगा एफ सी के, क्या होगा आपका एफ सी के, तथा स्टील के लिए अभिलाक्षणिक सामर्थ्य होगा आपका एफ टी, क्या होगा आपका एफ टी। ठीक है, तो ये हो जाएगा आपका कंक्रीट का अभिलाक्षणिक सामर्थ्य और स्टील का अभिलाक्षणिक सामर्थ्य। अब इसके बाद हमको पढ़ना है, या इसी में और देखते हैं आपको हम इसका डिटेल समझा देते हैं। देखिए क्या लिखा है, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य वह सामर्थ्य है जिसमें पंद्रह सेंटीमीटर घन का, यानी हम क्या करेंगे इसमें हम पंद्रह सेंटीमीटर का घन लेंगे, यानी जिसकी लंबाई और चौड़ाई क्या हो बराबर हो और क्यूब हो, यानी क्या है आपका घन बन गया। यानी ये भी पंद्रह सेंटीमीटर का, ये भी पंद्रह सेंटीमीटर का और ये भी पंद्रह सेंटीमीटर का। यानी सबसे पहले हम पंद्रह सेंटीमीटर घन ले लिए और इसमें क्या करेंगे हम कंक्रीट भरेंगे। जैसे मान लीजिए यम, यम ट्वेंटी का, यम ट्वेंटी का है तो कंक्रीट कितने का भरेंगे, एक संबंध है, डेढ़ संबंध है, तीन का रेशियो भरेंगे। यानी एक सीमेंट, डेढ़ बालू और तीन गिट्टी। यम, यम फिफ्टीन का रहेगा तो एक संबंध है, दो संबंध है, चार का भरेंगे। यम टेन का रहेगा तो एक संबंध है, तीन संबंध है, छः का। यानी सीमेंट बालू गिट्टी, यानी जिस ग्रेड का रहेगा उस ग्रेड का हम कंक्रीट इसमें भर देंगे।
कंक्रीट को भरने के बाद 24 घंटे बाद इसको क्या ले जाएंगे, पानी में रख देंगे, क्योंकि हमको क्या चाहिए, 90% आर्द्रता चाहिए। कंक्रीट को निकाल 24 घंटे बाद क्या करेंगे, इसको हम पानी में डाल देंगे, कितना आर्द्रता पे, 90%। और 28 दिन के बाद हम इसका संपीड़न सामर्थ्य चेक करेंगे। तो इस तरह का, इस तरह का हमको कितना घन बनाना है, इस तरह का हमको 100 घन बनाना है। कितना घन बनाएंगे, इस तरह का 100 घन बनाएंगे और उसमें एक ही रेशियो का मटेरियल भर देंगे। अब, अब 100 घन बनाने के बाद क्या होगा, देखिए क्या है। अब हम क्या क्या कर चुके हैं, 15 सेंटीमीटर का घन ले लिए, उसको 24 घंटे बाद कंक्रीटिंग करने के 24 घंटे बाद पानी में 90% आर्द्रता पर डाल दिए। 28 दिन बाद जब इसमें हम कंप्रेशन फोर्स लगाएंगे तो इसमें से कितना घन बनाए हैं हम, 100 नंबर। कितना घन बनाए हैं, 100 घन बनाए। 100 घन में से 95 घन का, समझिएगा, 100 घन में से 95 घन का सामर्थ्य यदि एम ट्वेंटी का कंक्रीट भरे हैं तो 20 से अधिक पर फेल होना चाहिए, समझिएगा। यदि एम फिफ्टीन का भरे हैं तो 15 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर से अधिक पर फेल होना चाहिए। कितना, 95 घन का। सिर्फ 5% घन पं-, 15 का लिए हैं, यानी जो भी लिए हैं ग्रेड उससे कम पे फेल होना चाहिए। मान लेते हैं हम कौन किस ग्रेड को लिए हैं, M twenty grade. M twenty grade का कितना घन बना दिए हैं हम, 100 घन। तो 95 घन 20.1 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर से अधिक पे फेल होना चाहिए, यानी 95 घर घन क्या हो गया आपका, पास हो गया। मान लीजिए 5 घन में एक घन किस में फेल हो गया, 19.2 न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। दूसरा घन किस में फेल हो गया, <coughs> 18। यानी सिर्फ 5 घन, मैक्सिमम 5 घन 20 से कम सामर्थ्य पे, संपीड़न सामर्थ्य पे फेल होना चाहिए। तो वही क्वेश्चन में कह, ए, डिफिनीशन में कह रहा है कि पंद्रह घन नब, पंद्रह सेंटीमीटर घन का 90% आर्द्रता पे संपीड़न 28 दिन बाद संपीड़न सामर्थ्य निकालने पर प-, 95% सैंपल <coughs> पास होना चाहिए, सिर्फ 5% सैंपल आपका फेल होना चाहिए। तो यहाँ से क्या समझे हम, क्या समझे, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य। इसको किससे दिखाते हैं, स्मॉल एफ से। उसके बाद कंक्रीट के लिए अभिलाक्षणिक सामर्थ्य को किससे दिखाएंगे, एफ सी के थे। एक क्या हो गया आपका स्टील, स्टील के लिए अभिलाक्षणिक सामर्थ्य वाई यील्ड होता है आपका एफ वाई से। किससे दिखाएंगे हम, एफ वाई से। एफ टी आपका वर्किंग में था। तो यहाँ से आपका क्या क्लियर हुआ, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य, ठीक है। इसके बाद हमको देखा निकालना है अभिलाक्षणिक लोड, अभिलाक्षणिक, अभिलाक्षणिक भार, है ना, कैरेक्टरिस्टिक्स लोड।
<coughs> देखिए, अभिलाषिक भार वह भार है जिसमें पूरे कार्यकाल के दौरान उससे अधिक भार होने की संभावना कितना है, सिर्फ पाँच परसेंट। यानी मान लीजिए अभिलाषिक भार क्या है, मान लीजिए हम अपने बिल्डिंग का डिजाइन किस पे किए हैं, सौ न्यूटन लोड, यानी मेरा बिल्डिंग कितने न्यूटन का लोड ले लेगा, सौ न्यूटन का। तो सिर्फ पाँच परसेंट चांस है कि आपका सौ न्यूटन से अधिक लोड उस पर आएगा। ठीक है, तो अभिलाषिक भार क्या होता है कि वह भार जिसमें पूरा पूरा आपका कार्यकाल के दौरान कोई मेंबर या फिर कोई स्ट्रक्चर पूरा कार्यकाल के दौरान सिर्फ यानी पूरा कार्यकाल के दौरान पंचानवे परसेंट चांस है कि वो अभिलाषिक भार से अंडर ही लोड लेगा। सिर्फ पाँच परसेंट चांस होता है कि वो अभिलाषिक सामर्थ्य से अधिक सामर्थ्य वो ले लें। अब समझिएगा, अगला हमको पढ़ना है। अब समझिए, एक क्या हो गया आपका अभिलाषिक सामर्थ्य, एक क्या था आपका अभिलाषिक भार, यानी पाँच परसेंट चांस है कि जितना अभिलाषिक भार से अधिक भार आएगा। इसके बाद समझिए आंशिक सुरक्षा गुणांक। अब समझिए, अब अभिलाषिक भार अब कैसे निकालेंगे, यानी ये दोनों काम कहाँ करेंगे हम, अभिलाषिक सामर्थ्य निकालना या फिर अभिलाषिक भार, ये सब हम कहाँ करेंगे, लैब में करेंगे। लैब में जाएंगे, पंद्रह सेंटीमीटर का घन लेंगे, उसमें क्या डालेंगे, एक सीमेंट, डेढ़ क्या डालेंगे बालू, तीन का आपका रहेगा स्टोन का गिट्टी, यानी स्टोन का गिट्टी यानी ब्रिक स्टोन बैलास्ट डालेंगे। फिर चौबीस घंटे बाद निकालेंगे और पानी में डालेंगे नब्बे परसेंट आर्द्रता पे। तो अट्ठाईस दिन के बाद हम क्या करेंगे, उसका कंप्रेशन लोड लगा के चेक करेंगे। तो लैब में तो आपके पास सारी व्यवस्थाएं रहती हैं, लैब में क्या रहेगा आपके पास सारी व्यवस्था रहेगा। उसको नब्बे परसेंट आर्द्रता पे भी पानी में रख देंगे क्योंकि घन है आपका। उसके बाद लैब करेंगे तो आपका सीमेंट भी रहेगा, आपका ओरिजिनल बालू भी रहेगा, ठीक गिट्टी भी रहेगा। आपके पास जो गिट्टी का ब्रिक बैल यानी स्टोन का बैलास्ट रहेगा, गिट्टी रहेगा, पत्थर का गिट्टी रहेगा, वो भी उच्च क्वालिटी का होगा। लेकिन इतना हम सब कुछ व्यवस्था अपने साइट पर नहीं कर सकते। जब हम अपना घर बनाएंगे तो उसमें नब्बे परसेंट आर्द्रता नहीं दे पाएंगे, उसमें हम क्या करेंगे, नब्बे परसेंट आर्द्रता नहीं दे पाएंगे, यानी उसको अट्ठाईस दिन तक पानी में अपने घर जो बनेगा मेरा या फिर कोई भी स्ट्रक्चर बनेगा उसको हम नब्बे परसेंट आर्द्रता कभी नहीं दे पाएंगे। या फिर उसमें आपका स्टोन रहेगा वही थोड़ा बहुत लोकल रह सकता है, सीमेंट भी गड़बड़। तो इन सब को ध्यान में रखते हुए जो मेरा स्ट्रक्चरल यानी जो लैब का मेरा भार आता है, जो लैब का कार्य करते हैं, उससे मेरा स्ट्रक्चर का जो स्ट्रक्चर पर जो सामर्थ्य आता है उसमें कुछ अंतर आता है। जो लैब का सामर्थ्य आता है तथा जो हम स्ट्रक्चर बनाते हैं फील्ड का सामर्थ्य, उसमें क्या आता है, कुछ अंतर आता है। क्योंकि लैब में जितनी व्यवस्थाएं होती है उतना हम स्ट्रक्चर पर नहीं दे सकते, नहीं हम नब्बे परसेंट आर्द्रता दे, दे सकते, नहीं हम गिट्टी एकदम उच्च क्वालिटी का ला सकते। तो इसको ध्यान में रखते हुए हम इसके बाद क्या लाए हैं, सुरक्षा गुणांक। किसका हम यूज करते हैं, सुरक्षा गुणांक का।
तो सुरक्षा गुणांक क्या कहलाता है, हम <clears throat> सुरक्षा गुणांक या फिर सुरक्षा गुणांक को लिमिट स्टेट मेथड में क्या कहते हैं, आंशिक, आंशिक सुरक्षा गुणांक, आंशिक सुरक्षा गुणांक क्या होता है मेरा, आंशिक सुरक्षा गुणांक। अब देखिए आंशिक सुरक्षा गुणांक हम दो प्रकार से लेंगे, एक लेंगे फॉर मटेरियल, यानी मटेरियल के लिए, जैसे कंक्रीट है या फिर स्टील है, तो मटेरियल में हम कंक्रीट के लिए कितना लेंगे एक दशमलव पाँच तथा स्टील के लिए कितना लेंगे एक दशमलव एक पाँच। ठीक है, कंक्रीट के लिए कितना लेंगे आपको दिख रहा है, हाँ ठीक है। तो आंशिक सुरक्षा गुणांक क्या होता है अभी हम देखेंगे। तो सुरक्षा गुणांक मटेरियल के लिए क्या लेंगे, कंक्रीट के लिए डेढ़ लेंगे तथा स्टील के लिए एक दशमलव एक पाँच लेंगे। उसके बाद हम आता है लोड के लिए। लोड के लिए सुरक्षा गुणांक आपका एशियन का बुक है तो पेज नंबर, पेज नंबर सतहत्तर पर मिलेगा आपका, क्या मिलेगा, लोड गुणांक। लेकिन हम जनरली, जनरली डिजाइन करेंगे तो एक दशमलव पाँच लेके हम लोड का गुणांक लेके सुरक्षा गुणांक हम डिजाइन कर देंगे। तो अभी ये क्या समझे आपका अभिलाषिक भार के बाद समझे आंशिक सुरक्षा गुणांक कितने के लिए लेंगे, दो तरह से लेंगे, एक मटेरियल के लिए लेंगे और क्या लेंगे, एक लोड। अब वीडियो देखते रहिएगा, वीडियो के लास्ट में जाते जाते आपको आज लग जाएगा कि हम आरसीसी का कुछ पढ़े हैं। ठीक है, अभी आपको लग रहा होगा क्या क्या पढ़ना है, सब हम सबको जब समराइज करें एक बार, अभी जब हम सबका प्रैक्टिकली यूज बताएंगे तब आपको समझ, समझ आएगा कि हाँ कुछ आज मिला है हमको वीडियो में। और समझिएगा मटेरियल के लिए सुरक्षा गुणांक कितना लेंगे और सुरक्षा गुणांक क्यों ले रहे हैं ये भी तो आपको जानना है। तो हम सब आपको एक एक करके सब डिटेल बताएंगे। पहले ये समझिए, मटेरियल के लिए सुरक्षा गुणांक एक दशमलव पाँच लेंगे तथा स्टील के लिए सुरक्षा गुणांक एक दशमलव एक पाँच। लोड के लिए हम अलग अलग लोड के लिए अलग अलग सुरक्षा गुणांक लेंगे, लेकिन हम डिजाइन करेंगे जनरली एक दशमलव पाँच पे लेकर के गुणा, सुरक्षा गुणांक हम डिजाइन कर देंगे। सुरक्षा गुणांक ही है, लेकिन वर्किंग स्ट्रेस मेथड में से हम सुरक्षा गुणांक कहते हैं। तथा हम जैसे लिमिट स्टेट मेथड हम आज शुरू किए हैं लिमिट स्टेट मेथड, तो लिमिट स्टेट मेथड में इसका नाम क्या रखते हैं, आंशिक सुरक्षा गुणांक, यानी partially factor, factor of safety, partially factor of safety. अब समझिए क्या था मेरा आंशिक सुरक्षा गुणांक, मटेरियल, मटेरियल के लिए कंक्रीट के लिए एक दशमलव पाँच तथा स्टील के लिए एक दशमलव एक पाँच। अब अगला टॉपिक मेरा आएगा डिजाइन या फैक्टर लोड। इसको हटाते हैं।
क्या आपका design load, design load या फिर factored load, factored load, load यानी अभिकल्प, अभिकल्पन भार। आप बुक से Hindi देख लीजिएगा, Hindi का उतना यूज भी नहीं है। अभिकल्पन भार और फैक्टर्ड लोड आपको देखना पड़ेगा, थोड़े जान दीजिए क्या है आपका डिजाइन लोड या फिर फैक्टर्ड लोड। अब डिजाइन लोड क्या होता है, डिजाइन लोड क्या होगा आपका या फिर फैक्टर लोड आपका F is equal to, F is equal to क्या हो जाएगा आपका, नहीं, F D is equal to F into gamma, gamma material के लिए सुरक्षा गुणांक गामा एम हो जाएगा तथा लोड के लिए सुरक्षा गुणांक हो जाएगा आपका गामा एल। ठीक है, तो क्या लिख दे रहे हैं हम, गामा एल, समझिएगा लोड के लिए। यानी आपका अभिकल्पन भार क्या होगा, फैक्टर, देखिए अभिकल्पन भार है ना, क्या होगा आपका अभिकल्पन भार, अभिलाक्षणिक भार गुणे लोड का सुरक्षा गुणांक, लोड का आंशिक सुरक्षा गुणांक। हम लिख दे रहे हैं अभिकल्पन भार, अभिकल्पन भार is equal to अभिलाक्षणिक भार, यहाँ निकाले हम क्या, अभिलाक्षणिक भार, अभिलाक्षणिक, अभिलाक्षणिक भार गुणे आंशिक सुरक्षा गुणांक, आंशिक सुरक्षा गुणांक किसका, भार का, है ना, भार का आंशिक सुरक्षा गुणांक आ जाएगा। कितना, लगभग जनरली हम डेढ़ लेकर कर देंगे। तो क्या है आपका design load, design क्या होता है, डिजाइन लोड क्या होता है, सुरक्षा आंशिक सुरक्षा गुणांक भार के लिए आंशिक सुरक्षा गुणांक तथा अभिलाषिक सामर्थ्य, सामर्थ्य का गुणनफल क्या आता है आपका फैक्टर्ड लोड। अब क्या आता है मेरा design strength, रुके इंक डाल लें। और समझिएगा, अब आता है मेरा design strength या फिर फैक्टर्ड, फैक्टर्ड strength. अभी सबका हम यूज करके बताएंगे आपको। अब समझिएगा design strength क्या होता है या फिर फैक्टर्ड strength क्या होता है। समझिए, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य तथा आंशिक सुरक्षा गुणांक का अनुपात, आंशिक सुरक्षा गुणांक का अनुपात क्या कहलाता है मेरा? फैक्टर्ड, क्या कहलाता है आपका? design strength या फिर फैक्टर्ड strength. क्या होगा आपका? अभिलाषिक सामर्थ्य तथा आंशिक सुरक्षा गुणांक का अनुपात क्या कहलाता है मेरा? design strength या फैक्टर्ड strength. अब समझिए, अब अभिलाषिक सामर्थ्य किसके लिए है? कंक्रीट के लिए अलग होगा, फॉर कंक्रीट। कंक्रीट के लिए क्या होगा आपका? फॉर कंक्रीट। design strength क्या होगा आपका? Design strength, design strength क्या होगा कंक्रीट के लिए? F C K upon gamma M. F C K क्या होता है? कंक्रीट का अभिलाषिक सामर्थ्य गुणांक, और मटेरियल के लिए अभिलाषिक आंशिक सुरक्षा गुणांक क्या होगा? गामा एम। हम जानते हैं एफ सी के मटेरियल के लिए, ये कंक्रीट है ना, कंक्रीट के लिए कितना हो जाएगा? एक दशमलव पाँच। उसके बाद क्या आएगा? फॉर स्टील, स्टील के लिए कितना होगा? design strength कितना होगा आपका? design strength अभिलाषिक सामर्थ्य और मटेरियल के लिए सुरक्षा गुणांक है ना। <clears throat> design strength क्या होता है? फैक्टर्ड strength यानी अभिलाषिक सामर्थ्य अपान आंशिक सुरक्षा गुणांक कितना है? मटेरियल के लिए एक दशमलव पाँच। यहाँ क्या हो गया? design strength अभिलाषिक सामर्थ्य स्टील के लिए होता है एफ वाई अपान एम, यानी एफ वाई अपान स्टील के लिए कितना होता है? एक दशमलव एक पाँच। यहाँ से क्या मिला आपका? design strength या फैक्टर्ड strength कंक्रीट के लिए और मटेरियल के लिए। अब समझिएगा, अब समझिएगा यहाँ से हम क्या क्या पढ़े इसका हम यूज देखते हैं। सबसे पहले पढ़े हैं हम अभिलाषिक सामर्थ्य। क्या पढ़े हैं? अभिलाषिक सामर्थ्य, जिसमें पंचानवे परसेंट सैंपल पास होते हैं, पाँच परसेंट सैंपल फेल होने की संभावना है। उसके बाद हम पढ़े हैं अभिलाक्षणिक भार। क्या पढ़े हैं? अभिलाक्षणिक भार, यानी पूरे कार्यकाल के दौरान सिर्फ पाँच परसेंट चांस है कि लोड इससे अधिक हो, किससे? अभिलाषिक सामर्थ्य से अधिक लोड आ जाए, उसे हम कहते हैं अभिलाक्षणिक भार, सिर्फ पाँच परसेंट चांस होता है। उसके बाद हम देखें हैं सुरक्षा गुणांक यानी आंशिक सुरक्षा गुणांक। मटेरियल के लिए मैं देखें कंक्रीट के लिए एक दशमलव पाँच तथा स्टील के लिए एक दशमलव एक पाँच। लोड देखें, लोड के लिए क्या देखें, पेज नंबर सतहत्तर पर दिया है, हम डेढ़ लेके डिजाइन कर देंगे। उसके बाद हम देखें हैं डिजाइन लोड। डिजाइन लोड क्या होता है? डिजाइन लोड क्या होगा आपका? अभिलाषिक सामर्थ्य, अभिलाषिक भार गुणे आंशिक सुरक्षा गुणांक, कौन वाला? भार वाला, है ना। उसके बाद हम क्या देखें हैं design strength, अभिलाषिक सामर्थ्य तथा आंशिक सुरक्षा गुणांक का अनुपात क्या कहलाता है आपका? design strength या फैक्टर्ड strength. कंक्रीट के लिए क्या होता है आंशिक सुरक्षा गुणांक? एक दशमलव पाँच तथा स्टील के लिए एक दशमलव। तो अभी तक हम क्या पढ़े हैं? अभी तक हम पढ़े हैं अभिलाषिक सामर्थ्य, अभिलाषिक भार, उसके बाद डिजाइन लोड पढ़े हैं, उसके बाद design strength पढ़े हैं, इतना पढ़े हैं। इस सब का यूज़ करेंगे। देखिए ये आपके आरसीसी के एग्जाम में एक भी नहीं आने वाला है, लेकिन इसके बिना हम आगे नहीं बढ़ सकते। इसको अच्छे से नोट्स बनाना है, ठीक है। हम पूरा सिलेबस कवर करेंगे धीरे धीरे, और रोज़ आपके पास एक वीडियो, दो वीडियो, या फिर कोशिश करेंगे तीन तीन वीडियो भी चला जाए आरसीसी। इसके बाद आपका हम बनाएंगे सर्वे का, और जब आरसीसी का हम अभी जैसे तीन चैप्टर पढ़ाएंगे, तीन चैप्टर के बाद आपका आरसीसी का ड्राइंग भी शुरू हो जाएगा। जब तक आरसीसी नहीं समझेंगे तब तक आपको ड्राइंग नहीं समझ आएगा। तो कोशिश ये करना है कि एकदम आराम से जितना भी टॉपिक हम पढ़ा रहे हैं, जितना हेडिंग लिख रहे हैं, कुछ का हम डिफिनीसन लिख रहे हैं, कुछ का नहीं लिख रहे हैं। अभी हम सबका डिफिनीसन लिखने लग जाएं तो बहुत टाइम लग जाएगा। हम, हम अपना वीडियो मोबाइल से बना रहे हैं तो उसमें स्पेस थोड़ा कम रहा, बच रहा है, तो स्पेस को देखते हुए हम थोड़ा जल्दी जल्दी बोलते हैं और आपसे बात भी नहीं करते हैं, तो कुछ का डिफिनीसन हम नहीं लिखते हैं, लेकिन हम डिफिनीसन सबका बोल दे रहे हैं। तो हम जिसका भी डिफिनीसन बोल रहे हैं आपको नोट करते चलना है, नहीं तो आपका बर्डन ज़्यादा हो जाएगा, एक ही बार नहीं पढ़ पाएंगे, तो धीरे धीरे पढ़ते चलना है। हम आगे अब शुरू करेंगे। बस आपका दो तीन, दो तीन चैप्टर थोड़ा इम्पोर्टेंट भी है और ज़्यादा हार्ड भी है, तो एक एक पॉइंट को समझते हुए चलना है। अब समझिए, हम सुरक्षा गुणांक पढ़े थे, उसके बाद आंशिक सुरक्षा गुणांक, यानी आंशिक सुरक्षा गुणांक स्टील के लिए एक दशमलव एक पाँच और कंक्रीट के लिए क्या दिए थे हम, एक दशमलव पाँच। अब हम समझेंगे सुरक्षा गुणांक दिए क्यों। देखिए आपको समझ आ रहा होगा अभिलाषिक सामर्थ्य क्या है कि भाई नब्बे पंचानवे परसेंट मेरा सैंपल पास होना चाहिए। आपको समझ आ रहा था अभिलाषिक भार जिस पे मेरा पाँच परसेंट चांस है कि उससे अधिक लोड आ जाए, जितना हम डिजाइन करेंगे उससे अधिक लोड आ जाएगा, पाँच परसेंट चांस है। इसके बाद हम पढ़े थे आंशिक सुरक्षा गुणांक, तो आपको सुरक्षा गुणांक नहीं समझ आया होगा कि हम सुरक्षा गुणांक से कभी भाग दे रहे थे, तो हम आज समझेंगे सुरक्षा गुणांक। इन सुरक्षा गुणांक क्या होता है, सुरक्षा गुणांक जिसे हम लिमिट स्टेट में कहते हैं आंशिक सुरक्षा गुणांक, यानी पार्शियली फैक्टर ऑफ सेफ्टी। आंशिक सुरक्षा गुणांक क्या होता है, अल्टीमेट स्ट्रेस यानी चरम प्रतिबल, चरम प्रतिबल तथा परमिसिबल स्ट्रेस यानी अनुज्ञेय प्रतिबल। चरम प्रतिबल तथा अनुज्ञेय प्रतिबल का अनुपात क्या होता है आपका, सुरक्षा गुणांक या फिर आंशिक सुरक्षा गुणांक। हम बार बार इसको सुरक्षा गुणांक ही बोलेंगे, जबकि आपका सही ये रहेगा कि सुरक्षा गुणांक वर्किंग स्ट्रेस मेथड में सुरक्षा गुणांक बोला जाता है तथा limit state method में क्या बोलते हैं, आंशिक सुरक्षा गुणांक। तो चरम प्रतिबल यानी अल्टीमेट स्ट्रेस लिख दे रहे हैं इंग्लिश, अल्टीमेट स्ट्रेस तथा वर्किंग स्ट्रेस या फिर परमिसिबल स्ट्रेस, समझिए ये हो गया आपका अल्टीमेट स्ट्रेस तथा वर्किंग स्ट्रेस या फिर इसे परमिसिबल स्ट्रेस कहते हैं या फिर design stress भी कहते हैं। इन सब का अनुपात क्या होगा आपका, आंशिक सुरक्षा गुणांक। अल्टीमेट स्ट्रेस या वर्किंग स्ट्रेस का अनुपात आंशिक सुरक्षा गुणांक, अल्टीमेट स्ट्रेस या परमिसिबल स्ट्रेस का अनुपात आंशिक सुरक्षा गुणांक, अल्टीमेट स्ट्रेस तथा design stress का अनुपात आंशिक सुरक्षा गुणांक कहलाता है।
अब समझिए, हम यहाँ से कह सकते हैं अनुज्ञेय स्ट्रेस यानी परमिसिबल या फिर अल्टीमेट स्ट्रेस को छोड़ते हैं। हम पहले देखेंगे कंक्रीट के लिए, फॉर कंक्रीट, कंक्रीट के लिए सुरक्षा गुणांक कितना है एक दशमलव पाँच तथा फॉर स्टील यानी रेनफोर्समेंट छड़ के लिए सुरक्षा गुणांक कितना है एक दशमलव एक पाँच। अब समझिए, अब कंक्रीट में सुरक्षा गुणांक अधिक क्यों दिए, स्टील में सुरक्षा गुणांक कम क्यों दिए। अब पहले हम समझेंगे एम ट्वेंटी के लिए। एम ट्वेंटी, एम ट्वेंटी पिछले वीडियो में बनाए थे कि एम ट्वेंटी है क्या, अभिलाषिक सामर्थ्य। क्या है, अभिलाषिक सामर्थ्य। लेकिन इसमें क्या होता है, अब ये अभिलाषिक सामर्थ्य को ही हम क्या कहते हैं, हम क्या कहेंगे आपका अल्टीमेट स्ट्रेस। यानी एम ट्वेंटी में अल्टीमेट स्ट्रेस कितना है, ट्वेंटी न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। यानी अभिलाषिक सामर्थ्य ही क्या है मेरा, अल्टीमेट स्ट्रेस, चरम प्रतिबल। एम एम ट्वेंटी फाइव में अभिलाषिक सामर्थ्य कितना है, ट्वेंटी फाइव, लेकिन अल्टीमेट स्ट्रेस भी कितना है आपका, ट्वेंटी फाइव न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। अब क्या होता है, हम कोई भी अपना डिज़ाइन अल्टीमेट स्ट्रेस पे नहीं करते हैं। कोई भी डिज़ाइन क्या करते हैं, अल्टीमेट स्ट्रेस पे नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं समझिए। आपका मान लीजिए इस ये मेरा मार्कर है, ये कितने ग्रेड का है, मान ले रहे हैं कितने ग्रेड का है, ये हम ट्वेंटी ग्रेड का। तो इसका अल्टीमेट strength कितना मिला, ट्वेंटी। इसका एरिया हम मान ले रहे हैं, क्षेत्रफल कितना मान ले रहे हैं, दस एम एम स्क्वायर मान ले रहे हैं। इसका क्षेत्रफल कितना है, दस एम एम स्क्वायर का। तो ये लोड कितना लेगा, ये लोड कितना लेगा समझिएगा, यानी बल बराबर प्रतिबल गुणे क्षेत्रफल होता है, है ना, प्रतिबल गुणे क्षेत्रफल। तो अल्टीमेट स्ट्रेस बीस और क्षेत्रफल कितना है दस, यानी कितना हो जाएगा आपका दो सौ न्यूटन का। यानी मेरा मार्कर जिसका क्षेत्रफल दस एम एम स्क्वायर है, इसका अल्टीमेट स्ट्रेस ट्वेंटी है, तो कितना ले लेगा, दस न्यूटन, दो सौ न्यूटन। लेकिन अल्टीमेट स्ट्रेस कहता है कि अल्टीमेट स्ट्रेस से थोड़ा भी अधिक मेरा स्ट्रेस आया ना तो स्ट्रक्चर क्या हो जाता है, फेल हो जाता है। यानी इस मेंबर पे अल्टीमेट स्ट्रेस लेकर डिजाइन किए हैं तो लोड कितना ले सकता है, दो सौ। यानी इस पे यदि दो सौ दशमलव एक का भी लोड आया तो क्या हो जाएगा आपका, फेल हो जाएगा। यानी दो सौ से थोड़ा भी अधिक लोड आएगा तो आपका स्ट्रक्चर क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। तो ये फेल ना हो इसके लिए क्या करेंगे, ये फेल ना हो इसके लिए हम किस पे डिजाइन करेंगे, हमेशा डिजाइन स्ट्रेस पे। किस पे करेंगे हम, डिजाइन स्ट्रेस पे। अब समझिएगा, डिजाइन स्ट्रेस उसी को हम कहते हैं परमिसिबल स्ट्रेस, उसी को हम कहते हैं वर्किंग स्ट्रेस। तब यहाँ से देखिए डिजाइन स्ट्रेस यानी design stress, जैसे हम डिजाइन स्ट्रेस पे करेंगे, अभी देखिए अभी किस पे हम डिजाइन किए थे, अल्टीमेट स्ट्रेस 20 लेकर, क्योंकि प्रतिबल की जगह क्या रखे थे हम 20। अब हम design stress जैसे इसका निकालेंगे वैसे ही ऊपर आ जाएगा आपका चरम प्रतिबल 20, है ना, चरम प्रतिबल यानी अल्टीमेट स्ट्रेस, अपान नीचे क्या आ जाएगा आंशिक सुरक्षा गुणांक 1.5, है ना, कितना आ जाएगा आपका 1.5। देखिए आंशिक सुरक्षा गुणांक कितना है मटेरियल के लिए 1.5, यानी ये कितना स्ट्रेस दे सकता है, कैलकुलेटर लेना पड़ेगा, देखते हैं कैलकुलेट करते हैं ये कितना लोड लेगा, ये तेरह दशमलव तीन तीन न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। देखिए यानी इसका design stress कितना है तेरह दशमलव तीन तीन। अभी भी मेरे मार्कर का एरिया कितना है, एरिया कितना है दस एम एम स्क्वायर, दस एम एम स्क्वायर। यानी अब ये कितना लोड लेगा, बल बराबर प्रतिबल, प्रतिबल कितना है तेरह दशमलव तीन तीन और क्षेत्रफल कितना है आपका दस, तो कितना आपको दिख रहा है एक सौ तैंतीस दशमलव तीन न्यूटन। देखिए कहने का मतलब है जब हम अल्टीमेट स्ट्रेस, जब हम अल्टीमेट स्ट्रेस पे निकाले थे कि मेरा मेंबर कितना लोड लेगा, तो कितना लोड लिया था 200 न्यूटन। लेकिन जब भी हम अल्टीमेट स्ट्रेस, अल्टीमेट स्ट्रेस क्या है, इसका एकदम मैक्सिमम ताकत, यानी अल्टीमेट स्ट्रेस एकदम खींच के तोड़ दिए, यानी इससे अधिक लोड नहीं वहन कर सकता, ये दो सबसे थोड़ा भी अधिक लोड आएगा तो मेंबर क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। इसलिए इस कमी को दूर करने के लिए हम हमेशा डिजाइन किस पे करते हैं, design stress, design stress या परमिसिबल स्ट्रेस बोल सकते हैं या फिर वर्किंग स्ट्रेस बोल सकते हैं, तीनों का मतलब एक ही होता है। तब design stress जैसे निकाले, design stress कैसे निकालेंगे, चरम प्रतिबल 20, सुरक्षा गुणांक नीचे आ जाएगा, मटेरियल के लिए कंक्रीट है एक दशमलव पाँच से भाग दे दीजिए। अब हम देखें कि मेरा मेंबर कितना लोड वहन करेगा, 133। हम मान के चल रहे हैं कि मेंबर कितना लोड वहन करेगा 133। हम पूरे स्ट्रक्चर का डिजाइन यही करेंगे कि मेंबर कितना लोड वहन करेगा 133, लेकिन हम जानते हैं कि कितना लोड वहन कर सकता है 200। अब क्या लोड थोड़ा भी बढ़ जाए किसी कारणवश, <coughs> लोड 133 140 हो जाए तो क्या आपका मेंबर फेल होगा? नहीं फेल होगा। क्यों? क्योंकि वो 200 न्यूटन तक लोड को वहन कर सकता है। 160 आ जाए, 70 आ जाए, यानी कुछ भी हो जाए 200 से नीचे थोड़ा लोड बढ़ भी जाएगा तो आपका मेंबर फेल नहीं होगा, क्योंकि हम डिजाइन किस पे किए हैं, 100 किस पे किए हैं, design stress लेकर। इसमें क्या था, 200 से थोड़ा भी अधिक लोड बढ़ता तो मेंबर क्या होता है, फेल होता, क्योंकि आप अल्टीमेट यानी लास्ट का स्ट्रेस लेकर डिजाइन किए थे। तो एक किसका था आपका design stress, किसका था आपका कंक्रीट के लिए। इसी तरह हम समझ लें स्टील के लिए, समझते हैं स्टील के लिए। स्टील के लिए जैसे एफ वाई दो सौ पचास हो गया, कितना हो गया एफ वाई दो सौ पचास। तो ये मिले, ये मेरा छड़ हो गया मान लीजिए दो सौ पचास का, इसका एरिया कितना ले रहे हैं दस एम एम स्क्वायर, है ना, न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। ये कितना लोड वहन करेगा, ये कितना लोड वहन करेगा दो सौ पचास गुणे दस, कितना होगा आपका पच्चीस सौ न्यूटन का, है ना, पच्चीस सौ न्यूटन का। अब समझिए हम किस पे डिजाइन कर दिए इसको, अल्टीमेट स्ट्रेस पे। बल बराबर क्या होगा, प्रतिबल गुणे क्षेत्रफल, है ना। एफ वाई क्या है, अल्टीमेट स्ट्रेस, इसका अल्टीमेट स्ट्रेस कितना है दो सौ पचास। अब समझिए जब भी हम डिजाइन स्ट्रेस निकालेंगे तो ultimate stress upon factor of safety लेंगे। अल्टीमेट स्ट्रेस कितना है इसका दो सौ पचास, फैक्टर ऑफ सेफ्टी एक दशमलव एक पाँच। किसके लिए, स्टील के लिए। देखिए स्टील के लिए सुरक्षा गुणांक कितना है एक दशमलव एक पाँच, तो इसका कितना आ जाएगा देखते हैं, दो सौ पचास भगा एक दशमलव एक पाँच आ रहा है आपका दो सौ सत्रह, दो सौ सत्रह दशमलव तीन न्यूटन प्रति एम एम स्क्वायर। अब समझिएगा, अब design stress दो सौ सत्रह, अल्टीमेट स्ट्रेस कितना था आपका, अल्टीमेट स्ट्रेस था आपका, पूरा लिख रहे हैं design, design stress, आपका अल्टीमेट स्ट्रेस कितना था दो सौ पचास। अब देखेंगे कितना लोड लेगा, लोड प्रतिबल देखेंगे दो सौ सत्रह दशमलव तीन, अभी भी क्षेत्रफल कितना मान ले रहे हैं दस। अब देखिए कितना लोड वहन करेगा, दो सौ यानी इक्कीस सौ तिहत्तर न्यूटन का। अब जब समझिए, जब हम अल्टीमेट स्ट्रेस लेकर डिजाइन कर रहे थे तो मेरा स्टील, स्टील कितना लोड ले रहा था पच्चीस सौ न्यूटन का, लेकिन जब design स्ट्रेस लेकर किए हैं तो कितना लोड ले रहा है इक्कीस सौ तिहत्तर का। तो देखेंगे कि पच्चीस सौ से जब हम इस पे लोड पे, इस लोड पे डिजाइन करते थे, किस पे, अल्टीमेट स्ट्रेस पे जब डिजाइन करते थे तो पच्चीस सौ से थोड़ा भी अधिक लोड आता तो स्टील क्या हो जाता, फेल हो जाता। यानी पच्चीस सौ कितना जाए, पच्चीस सौ दशमलव एक का भी न्यूटन का लोड आए तो क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा। लेकिन जब हम design स्ट्रेस पे करेंगे, आपको दिखाई दे रहा है, चमक तो नहीं रहा, हाँ ठीक है। जब हम design स्ट्रेस पे डिजाइन करेंगे स्ट्रक्चर का, तो हम मान के चलेंगे कि मेरा मेंबर कितना लोड वहन करेगा, इक्कीस सौ तिहत्तर का। अब थोड़ा लोड बढ़ भी जाए, यानी इक्कीस सौ तिहत्तर से बाईस सौ भी हो जाए तो आपका मेंबर फेल नहीं होगा, क्योंकि आपका मेंबर कितना, स्ट्रक्चर कितना लोड वहन कर सकता है, पच्चीस सौ का। तो ये किसका कमाल है, आपका आंशिक सुरक्षा गुणांक का। यानी कुछ हम मार्जिन लेके चलेंगे कि फ्यूचर में मान लीजिए अगर तीन मंजिला घर बनाना था, अब मजबूरी हो गया आपका, हम पूरा मेंबर का डिजाइन किए हैं तीन मंजिला घर बनाने के लिए, आपका मजबूरी बस एक मंजिला और बढ़ाना पड़ा तो आपका मेंबर यानी आपका कोई भी मेंबर बीम कॉलम वगैरह फेल नहीं होंगे, क्योंकि हम उतना मार्जिन लेके चले गए। या फिर घर बनाए भूकंप आ गया तो आपका प्रतिबल बढ़ जाता है, तो हम मार्जिन लेके चलते हैं, फिर मेंबर नहीं होते हैं।
लेकिन आप ये देखेंगे कि यहाँ तो ज़्यादा कम आ गया, 200 ले रहा था 133 वहन करने लगा, यहाँ कम ही में अंतर आ रहा है, 2500 से 2173 आ रहा है। या फिर आप ये भी कह सकते हैं कि कंक्रीट के लिए सुरक्षा गुणांक अधिक क्यों ले रहे हैं, स्टील के लिए सुरक्षा गुणांक कम क्यों ले रहे हैं। अब एक दशमलव पाँच, एक दशमलव एक पाँच ये कहाँ से आया, इसका कोई मतलब नहीं बनता। इतना I S code द्वारा बता दिया गया है कि कंक्रीट के लिए सुरक्षा गुणांक हम डेढ़ लेंगे, स्टील के लिए एक दशमलव एक पाँच लेंगे, किसी फार्मूले के द्वारा नहीं आया है। अब कंक्रीट में डेढ़ क्यों लेते हैं, स्टील में एक दशमलव एक पाँच क्यों लेते हैं। अब देखिए, जितना ही ज़्यादा सुरक्षा गुणांक होगा उतना ही आपका स्ट्रेस क्या होगा, कम आएगा। देखिए, ये डेढ़ सुरक्षा गुणांक था, दो ले लेते और स्ट्रेस कम आता, चार ले लेते तो और स्ट्रेस कम आता, तो जितना ही कम रहेगा डिजाइन स्ट्रेस का मान उतना ही अधिक आएगा। तो कंक्रीट देखिए, कंक्रीट क्या होता है, जब हम कंक्रीट को बनाते हैं तो उसका मिक्सिंग करेंगे, कंक्रीट का सीमेंट रहेगा, बालू रहेगा, गिट्टी रहेगा, हम आएंगे साइड पे मिक्सिंग करेंगे तो कभी पानी ज़्यादा डाल देंगे, कभी क्या होता है सीमेंट ज़्यादा पड़ जाएगा, कभी आपका गिट्टी कमज़ोर हो जाएगा, या फिर कभी थोड़ा दूरी से गिराना रहेगा तो आप लेबर जाएगा ऊपर से ही फेंक देगा, है ना, ऊपर से ही फेंक देगा तो पूरा आपका छिटक जाएगा मटेरियल इधर उधर। तो हम मेरा कंक्रीट पे उतना कंट्रोल नहीं रहता, इसीलिए इसमें सुरक्षा गुणांक थोड़ा अधिक लेते हैं, क्योंकि उतना कंट्रोल नहीं रहता। कितना, स्टील का। अब स्टील क्या, हम तो अपने साइट पे स्टील बनाते नहीं हैं, स्टील जितने चाहिए उतना फैक्ट्री में ही बन के आता है। तो स्टील फैक्ट्री में बन के आता है तो उसके क्वालिटी कंट्रोल ज़्यादा होता है, इन उसको हम नहीं बनाते हैं। फैक्ट्री में जो मटेरियल जितने अनुपात में चाहिए या जितने टेम्परेचर पे बनना रहेगा सब उच्च क्वालिटी में बनता है, इसलिए स्टील का क्वालिटी कंट्रोल अच्छा रहता है, इसलिए इसमें सुरक्षा गुणांक थोड़ा सा कम लेते हैं, एक दशमलव एक पाँच। जबकि कंक्रीट को हम बनाते हैं खुद साइड पर बनाकर, तो उसमें क्वालिटी कंट्रोल डिफर करता है, कभी कुछ गलती होगा कभी कुछ, इसलिए कंक्रीट का सुरक्षा गुणांक थोड़ा सा अधिक लेते हैं। जितना ही सुरक्षा गुणांक अधिक लेंगे उतना ही मार्जिन मेरा अधिक आएगा, ठीक है। तो आपका सुरक्षा गुणांक का काम समझ आया होगा, टोटल सुरक्षा गुणांक कर क्या रहा है, आपका मार्जिन को बढ़ा रहा है कि फ्यूचर में मेरा स्ट्रक्चर फेल ना हो। अब हम अगला समझेंगे stress strain curve. अब देखिए, अब आरसीसी में घुस चुके हैं, अगर तो आप अच्छे से मन लगा के पढ़ेंगे तो अच्छा लगेगा आपको, ठीक है। अब भगना नहीं है, भग गए अभी तो थोड़ा बहुत मुश्किल सब्जेक्ट है। अब कोई भी अगर तो समझ नहीं आता है, कोई भी टॉपिक समझ नहीं आता, कमेंट डाल दीजिए, हम उस पर पाँच मिनट दस मिनट का अलग से वीडियो बना के हम उस पर अपलोड कर देंगे। देखिएगा, अब stress strain diagram of stress strain diagram of concrete. नहीं, इससे पहले हम समझते हैं कुछ डिफिनीशन समझते हैं, इससे पहले कुछ डिफिनीशन समझते हैं। इंक डालने कहाँ गया, समझते हैं कौन सा डिफिनेशन आपका, जैसे इलास्टिसिटी क्या होता है, प्लास्टिसिटी क्या होता है, ब्रिटलनेस क्या होता है, है ना, और क्या होता है आपका डक्टिलिटी क्या होता है। समझिए, सबसे पहले हम समझेंगे इलास्टिसिटी। क्या समझेंगे? इलास्टिसिटी। अब देखिए इलास्टिसिटी क्या होता है, यदि किसी ऑब्जेक्ट पर लोड लगाए हैं तो ऑब्जेक्ट में क्या हो गया, डिफॉर्मेशन हो गया, तथा लोड को हटाने के बाद वह पुनः अपने प्रारंभिक अवस्था में आ जाता है, तो उसे क्या कहते हैं, इलास्टिसिटी। उस गुण को क्या कहेंगे हम, इलास्टिसिटी। यानी मटेरियल पर लोड लगाए तो मटेरियल में क्या हो गया, डिफॉर्मेशन, तथा लोड हटाते ही वो अपने प्रारंभिक अवस्था में आ गया, तो इस गुण को क्या कहेंगे हम, इलास्टिसिटी। ठीक है, उसके बाद क्या हो गया आपका, प्लास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी यानी क्या हो गया, जब किसी मटेरियल, जब किसी मेंबर या जब किसी ऑब्जेक्ट पे हम लोड लगाए तथा लोड हटाने के बाद मेरा मेंबर पुराने प्रारंभिक अवस्था में नहीं आया तो उसे क्या कहेंगे, प्लास्टिसिटी। उस गुण को क्या कहेंगे, प्लास्टिसिटी। यानी लोड हटाने के बाद जब किसी ऑब्जेक्ट पे लोड लगाए तो मेंबर में क्या हो गया, डिफॉर्मेशन, तथा लोड हटाने के बाद मेंबर का डिफॉर्मेशन खत्म नहीं हुआ, मेंबर का डिफॉर्मेशन परमानेंटली बना रहा, तो उसे क्या कहेंगे हम, प्लास्टिसिटी। प्लास्टिसिटी कितने प्रकार का होता है, दो प्रकार का, एक होता है मेरा डक्टिलिटी, एक होता है मेरा मेलाबिलिटी। देखिए जब किसी मेंबर पे या जब किसी ऑब्जेक्ट पर टेंशन भार लगाकर उसका प्लास्टिसिटी करते हैं तो उसे कहते हैं हम डक्टिलिटी, या फिर कह सकते हैं जब किसी मेंबर पर तनन भार के अंतर्गत पतली तार के रूप में खींचा जाता है तो इसे कहते हैं हम डक्टिलिटी। जैसे सोना, सोना क्या होता है, मोटा है, पतला के रूप में खींच दीजिए, यानी सोने का डक्टिलिटी हाई होता है। जब किसी मेंबर को तनन भार के अंतर्गत उसका परमानेंटली डिफॉर्मेशन किया जाता है तो उसे कहते हैं डक्टिलिटी। मेलाबिलिटी क्या होता है, जब किसी मेंबर को कंप्रेशन लोड के अंतर्गत परमानेंटली डिफॉर्मेशन किया जाता है तो उसे कहते हैं मेलाबिलिटी। इसमें क्या होता है, पतली तार के रूप में बदलते हैं टेंशन लगा के। इसमें क्या होता है, चादर के रूप में बदलते हैं, उसको चादर के रूप में रोल करते हैं। तो प्लास्टिसिटी दो प्रकार के, डक्टिलिटी और मेलाबिलिटी। टेंशन लोड लगाकर उसका प्लास्टिसिटी करेंगे तो डक्टिलिटी, तथा कंप्रेशन लोड के अंतर्गत उसका प्लास्टिसिटी करेंगे तो आ जाएगा आपका मेलाबिलिटी। उसके बाद होता है आपका ब्रिटल।
ब्रिटलनेस है ना, भंगुरता। यानी जब किसी ऑब्जेक्ट पर लोड लगाते हैं तो वह ऑब्जेक्ट बिना कोई प्लास्टिक डिफॉर्मेशन दिए ही क्या हो जाए, ब्रेक हो जाए, तो उसे कहेंगे हम ब्रिटलनेस, है ना। जब किसी मटेरियल को, जैसे शीशा, शीशा पर लोड लगाएंगे तो डिफॉर्मेशन नहीं देगा, वो क्या हो जाएगा आपका, ब्रेक हो जाएगा, टूट जाएगा, तो उसे कहते हैं हम ब्रिटलनेस। इतना ज़रूरी था। इसके बाद इसको तो हम इसको अच्छे से देखेंगे डक्टिलिटी को। उसके बाद आता है आपका हार्डनेस। हार्डनेस क्या होता है, एक सरफेस क्वालिटी होता है, मेंबर का जो सरफेस होता है उसकी क्वालिटी होता है हार्डनेस। अब देखेंगे stress strain curve, stress strain curve of concrete, stress strain curve of concrete समझेंगे। ये क्या हो गया आपका स्ट्रेन, ये क्या हो गया आपका स्ट्रेस, है ना। अब आपका stress strain curve कैसे जाता है देखिए, अब देखिए मान ले रहे हैं ये क्या है आपका एम एक्स है, एम वाई है, ये क्या हो गया आपका एम जेड हो गया। कहने का मतलब समझिए, एम क्या है मिक्स, यक्स ये दस पंद्रह बीस कुछ भी हो सकता है, वाई पंद्रह बीस कुछ भी हो सकता है, जेड भी कुछ भी हो सकता है। तो क्या देख रहे हैं आपका स्ट्रेस क्या हो रहा है, बढ़ता जा रहा है। कुछ देख रहे हैं इधर क्या हो रहा है आपका स्ट्रेस क्या हो रहा है, बढ़ता है। एक क्या आपका अल्टीमेट स्ट्रेस क्या होता जा रहा है, यानी बढ़ता जा रहा है, बढ़ता जा रहा है। लेकिन यहाँ क्या देख रहे हैं समझिएगा, यहाँ स्ट्रेन क्या होता जा रहा है, घटता जा रहा है। देखिए ये मार्कर है, देखिए स्ट्रेन क्या होगा यहाँ, यहाँ देखिए स्ट्रेन यहाँ आ गया, इसका स्ट्रेन कहाँ हो गया, यहाँ हो गया, इसका स्ट्रेन क्या हो गया, यहाँ हो गया। अब समझते हैं M X M Y M Z क्या है। देखिएगा एम एक्स, एम एक्स से बड़ा क्या है एम वाई, उससे बड़ा क्या है आपका एम जेड, है ना। एम एक्स से बड़ा है एम वाई, एम वाई से बड़ा है एम एक्स एम जेड, यानी एक्स वाई दस है तो वाई पंद्रह, जेड क्या है बीस, ए पंद्रह ए वाई बीस, ए क्या हो जाएगा जेड पच्चीस, एक्स बीस है तो वाई पच्चीस, यानी आपका क्या है आपका असेंडिंग, यानी आपका ये पंद्रह बीस पच्चीस, यानी बढ़ता हुआ क्रम। तो जैसे हम देख रहे हैं कंक्रीट का ग्रेड, यानी ग्रेड क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। जैसे हम देख रहे हैं कंक्रीट का ग्रेड, यानी कंक्रीट का समझिएगा, कंक्रीट का ग्रेड यानी grade of concrete, ग्रेड ऑफ कंक्रीट बढ़ रहा है, है ना। ग्रेड ऑफ कंक्रीट के बढ़ने से, ग्रेड ऑफ कंक्रीट के बढ़ने से देखिए क्या क्या हो रहा है। देखिए अल्टीमेट स्ट्रेस क्या हो रहा है आपका, अल्टीमेट स्ट्रेस क्या हो रहा है, बढ़ रहा है। ग्रेड ऑफ कंक्रीट बढ़ने से अल्टीमेट स्ट्रेस क्या हो जाता है आपका, बढ़ जाता है। देखिए अल्टीमेट स्ट्रेस पंद्रह था, यानी यक्स से अधिक अल्टीमेट स्ट्रेस वाई का, उससे अधिक आपका जेड का। ब्रिटलनेस का हार्डनेस क्या होता है आपका, हार्डनेस बढ़ता जाता है। यानी जैसे जैसे हम ग्रेड बढ़ाते जा, जाते हैं वैसे वैसे उसका हार्डनेस भी क्या होता जाता है, बढ़ता जाता है। कंक्रीट के ग्रेड बढ़ाने से strength भी बढ़ता है, यानी ये और मजबूत हो जाता होता जाता है, है ना। आपको पता होगा जैसे जैसे हम ग्रेड बढ़ाएंगे उसमें सीमेंट की मात्रा बढ़ती जाती है तथा तथा बालू और गिट्टी की मात्रा क्या होती जाती है, कम हो जाती है। तो सीमेंट की मात्रा बढ़ाए यानी strength क्या होता जाएगा आपका, बढ़ता जाएगा। कैसे, कंक्रीट के ग्रेड बढ़ाने थे। देखिए अल्टीमेट स्ट्रेस यही तो सामर्थ्य देगा आपका, लेकिन एक चीज़ घटेगा आपका, डक्टिलिटी। कहे थे ना मेरे इंपॉर्टेंट है डक्टिलिटी, दिख रहा है। देखिए डक्टिलिटी मतलब क्या होता है, टेंशन के अंतर्गत, टेंशन के अंतर्गत ज़्यादा खींचना। लेकिन देखिए इस ज़्यादा खींच पा रहा है नहीं, यक्स वाई इतना खींच रहा है, एक्स एम एक्स इतना खींच रहा है, उससे कम कौन खींच रहा है आपका स्ट्रेन, उससे कम स्ट्रेन कौन दे रहा है एम वाई, उससे कम स्ट्रेन कौन दे रहा है एम जेड। यानी सब कुछ तो बढ़ रहा है लेकिन डक्टिलिटी क्या होता जा रहा है, घट जा रहा है। यानी कह सकते हैं हम percentage of elongation, percentage elongation, elongation भी क्या होता जाएगा, घटता जाएगा। तो कंक्रीट का ग्रेड बढ़ाने से, कंक्रीट का ग्रेड बढ़ाने से आपका क्या होगा, अल्टीमेट स्ट्रेस भी बढ़ेगा, स्ट्रेस आपका सामर्थ्य देगा तो सामर्थ्य भी बढ़ेगा, ग्रेड बढ़ाने से हार्डनेस भी बढ़ेगा, लेकिन क्या कम होता जाएगा, उसका विकृति देना कम होता जाएगा, इससे डक्टिलिटी कम हो जाएगा। परसेंटेज इलोंगेशन यानी मुड़ने की क्षमता, विकृति देने की क्षमता क्या होती जाएगी, घटती जाएगी। यानी ए यहाँ ब्रेक हो गया, ए यहाँ ब्रेक हो गया, ए यहाँ ब्रेक हो गया, तो अधिक विकृति कौन दिया, एम एक्स, उससे कम विकृति कौन दिया, एम वाई, उससे कम विकृति कौन दिया, एम जेड। तो हमको विकृति भी तो चाहिए। मान लीजिए आप कॉलम बनाए हैं, कॉलम बनाए हैं, ऐसा थोड़ी है हमको सिर्फ हार्ड strength चाहिए, हार्ड चाहिए और अल्टीमेट स्ट्रेस ज़्यादा दे, ऐसा तो चाहिए ना। आपको आपको डक्टिलिटी भी चाहिए, क्योंकि मान लीजिए आप कॉलम बनाए हैं, कॉलम बना दिए, फ्यूचर में भूकंप आया तो क्या हो गया, ये बेंड करेगा, भूकंप आएगा तो क्या होगा, बेंड करेगा। अब उसी बेंड करने में ज़्यादा डिफॉर्मेशन नहीं देगा तो मेंबर क्या हो जाएगा, ये डिफॉर्मेशन ज़्यादा नहीं देगा तो पहले ही टूट जाएगा, तो इससे नुकसान है। तो हम ऐसा नहीं है कि कंक्रीट का ग्रेड बढ़ा के डक्टिलिटी को कम कर देंगे, हम अपने सुविधा के अनुसार जहाँ जितना ज़रूरत रहेगा उस वैसे करेंगे। तो आपको समझ आ गया कि strength भी ज़रूरी है और डक्टिलिटी भी ज़रूरत है। नहीं तो मेंबर है, भूकंप आया थोड़ा टेढ़ा होगा टूट जाएगा, तो टूटने से बचाने के लिए आपको डक्टिलिटी यानी थोड़ा बेंड भी हो तो वो टूटे ना, बचा रहा है। तो डक्टिलिटी भी ज़रूरी है और कंक्रीट का strength भी ज़रूरत है। अब समझिएगा अल्टीमेट स्ट्रेस कितना है आपका, इतना है ना, हम यही बात करेंगे हमेशा अल्टीमेट स्ट्रेस। तो अभी हम देखें कंपेयर किए हैं अलग अलग कंक्रीट के ग्रेड के लिए, एम एक्स, एम वाई और एम जेड के लिए। अब हम इस सिर्फ, सिर्फ एक कंक्रीट लेंगे, एक कंक्रीट का ग्रेड, उस पर हम कुछ देखेंगे। अब समझिए, अच्छा एक क्या हो गया आपका स्ट्रेस, एक क्या हो गया आपका नहीं, ये हो गया आपका स्ट्रेस, एक क्या हो गया आपका स्ट्रेन, एक क्या हो गया स्ट्रेन, एक क्या हो गया स्ट्रेस। अब सिर्फ एक कंक्रीट के हम कंक्रीट को ले रहे हैं, इसको किसको ले रहे हैं, सिर्फ एक कंक्रीट को। हम रुके इसमें इंक डाल रहे हैं अच्छे से, देखिएगा रेड से लिख दें तब तक। और समझिए एक क्या हो गया, सिर्फ एक ग्रेड ले लिए कंक्रीट का, मान लीजिए M X, M Y, M Z कुछ भी ले लिए, या दस पंद्रह बीस, तो एक क्या मिला आपका अल्टीमेट स्ट्रेस, यानी क्या हो गया आपका चरम प्रतिबल, ठीक है, चरम, चरम प्रतिबल यानी अल्टीमेट, अल्टीमेट स्ट्रेस, ठीक है, स्ट्रेस को ख़त्म कर देना है, अल्टीमेट स्ट्रेस। लेकिन आपको पता है, अब देखिएगा अल्टीमेट स्ट्रेस यही क्या होता है आपका अभिलाषिक सामर्थ्य होता है, यही क्या होता है आपका अभिलाषिक सामर्थ्य। लेकिन क्या होता है कि हम आपको बताए थे कि अभिलाषिक सामर्थ्य या फिर हम कोई भी चेक कहाँ करते हैं, लैब में करते हैं। किसमें करते हैं, लैब में। मान लेते हैं हम एक ग्रेड कितने का है, मान लेते हैं ग्रेड है एम ट्वेंटी का, यानी ये ट्वेंटी कहाँ निकाला गया होगा, ग्रेड कहाँ निकाले गए होंगे हमको, लैब में। लेकिन लैब इतना क्वालिटी कंट्रोल हम अपने फील्ड में नहीं दे सकते, यानी बीस जब लैब में निकाला हो गया होगा तो उसके लिए उच्च क्वालिटी का आपका कंक्रीट आया होगा, बालू आया होगा, सीमेंट आया होगा, या फिर उसमें जितना पानी चाहिए उतना ही सीमेंट वाटर रेशियो पे लगाया गया होगा, या चौबीस घंटे बाद आपको नब्बे परसेंट आर्द्रता पे, आपको ना ही आपका नब्बे परसेंट आर्द्रता कहाँ मिलेगा, ना ही फील्ड में नब्बे परसेंट आर्द्रता मिलने वाला है, ना ही हम, कहने का मतलब है लैब इतना क्वालिटी कंट्रोल नहीं दे पाएंगे। यानी एम ट्वेंटी मेरा लैब से निकाले हुए हैं, यही अल्टीमेट स्ट्रेस कहाँ देगा, लैब में। लेकिन हम जानते हैं उतना हम क्वालिटी कंट्रोल नहीं दे पाएंगे, तो इसका सामर्थ्य को हम कुछ कम करते हैं। जैसे ये क्या हो गया आपका, क्या होगा आपका अब चरम प्रतिबल, या फिर इसको हम लिख ही दे रहे हैं अभिलाक्षणिक सामर्थ्य। क्या है आपका अभिलाक्षणिक, अभिलाक्षणिक सामर्थ्य। इसे किसे डिनोट करते हैं, या कंक्रीट है तो सी के लिखे ना। stress strain curve आप सिर्फ कंक्रीट की बात कर रहे हैं, हम आरसीसी की बात नहीं कर रहे। किसकी बात कर रहे हैं, सिर्फ कंक्रीट की बात कर रहे हैं। क्या हो गया आप एफ सी के। लेकिन एक है आपका संरचनात्मक सामर्थ्य, संरचनात्मक यानी हम जो संरचना बनाएंगे वहाँ कितना सामर्थ्य होगा, एफ सी के अपान एक दशमलव पाँच, कितना आता है आपका जीरो पॉइंट सिक्स सेवन, देख लेते हैं सिक्स सेवन आएगा, कितना आएगा एक दशमलव पाँच आता है आपका सिक्स सेवन, ठीक है। कितना आएगा आपका सिक्स सेवन एफ सी के। ये क्या है आपका संरचनात्मक सामर्थ्य। एम ट्वेंटी क्या था आपका, एफ सी के क्या था आपका, लैब में उतना सामर्थ्य मिला था, लेकिन ये सामर्थ्य कहाँ मिलेगा, हम जब स्ट्रक्चर बनाएंगे, क्योंकि इतना क्वालिटी लैब इतना क्वालिटी कंट्रोल नहीं दे सकते, तो उससे थोड़ा सा सामर्थ्य क्या निकालेंगे हम, कम। लेकिन हम जानते हैं हम कोई भी डिज़ाइन करते हैं तो किस पे करते हैं, हम डिज़ाइन स्ट्रेस पे करते हैं। क्या किस पे करेंगे, डिज़ाइन स्ट्रेस पे। तो एक और जाएगा इसके नीचे, यहाँ पे ए आपका आएगा डिज़ाइन स्ट्रेस, यानी अभिकल्पन भा, अभिकल्पन सामर्थ्य, इसे कहते हैं परमिसिबल सामर्थ्य यानी अनुज्ञेय सामर्थ्य, इसी को हम कहते हैं कार्यकारी सामर्थ्य। ये क्या है आपका डिजाइन स्ट्रेस, इसे कहते हैं एफ डी। अब समझिएगा अभिकल्पन सामर्थ्य के लिए क्या होगा, zero point six seven F C के हम मटेरियल के लिए क्या करते हैं, सुरक्षा गुणांक से भाग देंगे। कंक्रीट है तो कितने सुरक्षा गुणांक से भाग देंगे, एक दशमलव पाँच से, तो आ जाएगा zero point four five F F C K, F C K. बड़े आराम से समझिए इसको। आपको तीन कर्व दिख रहे हैं, stress strain, देखिए एक इधर का आएगा स्ट्रेन, इधर क्या आएगा आपका स्ट्रेस। आपको stress strain of curve concrete के लिए तीन कर्व दिख रहे हैं, रेड वाला और दो ये दिख रहा। तो रेड वाला क्या है आपका अभिलाक्षणिक सामर्थ्य, जो हम लैब में निकालते हैं। लेकिन हम जानते हैं कि हम लैब इतना क्वालिटी कंट्रोल, लैब इतना क्वालिटी कंट्रोल हम अपने फील्ड में नहीं रख सकते हैं। उसके लिए क्या करते हैं, हम एक दशमलव पाँच से भाग देंगे, दशमलव छः सात एफ सी के आएगा। इतना लेते हैं हम संरचनात्मक, यानी हम जो संरचना बनाएंगे। लेकिन इस संरचनात्मक के लिए अल्टीमेट स्ट्रेस है, इसको क्या करेंगे हम डिजाइन स्ट्रेस में बदलेंगे, क्योंकि हम कोई भी डिजाइन, अभी पीछे देखें कोई भी डिजाइन हम किस पे करेंगे, डिजाइन strength पे। उसके लिए हम मटेरियल के सुरक्षा गुणांक से भाग देंगे। कंक्रीट का सुरक्षा गुणांक कितना होता है, एक दशमलव पाँच, तो आ जाएगा दशमलव चार पाँच एफ सी के। इसमें एक चीज़ और देखना होता है कि जितना भी आपका अल्टीमेट स्ट्रेस मिलता है जितना भी आपका अल्टीमेट मिलेगा, यानी ये जितने भी स्ट्रेंथ मिले हैं कितने विकृति पे मिले हैं, जीरो दशमलव जीरो जीरो दो। समझिएगा, जितना भी विकृति मिला है आपको, कितने विकृति पर मिला है, जितना भी आपको अल्टीमेट स्ट्रेस यानी मैक्सिमम जो भी सामर्थ्य मिला है कितने, देखिए हम स्ट्रेस स्ट्रेन दोनों कह रहे हैं तो दो, यहाँ दोनों का अर्थ यही हुआ, स्ट्रेस का ये या फिर स्ट्रेंथ का ये। तो मैक्सिमम क्या हुआ आपका, मैक्सिमम सामर्थ्य कब मिला है, मैक्सिमम सामर्थ्य कब मिला है, कहने का मतलब इस पूरे कर्व में मैक्सिमम सामर्थ्य ए है, इस पूरे कर्व में मैक्सिमम सामर्थ्य है, रेड वाले में मैक्सिमम सामर्थ्य यही मिल रहा है एकदम टॉप पर। तो मैक्सिमम सामर्थ्य कितने पर मिला है, जीरो दशमलव जीरो जीरो दो विकृति पे, जीरो जीरो दो विकृति पे। अब क्या लेना है समझिएगा, हम कोई भी काम करते हैं तो मैक्सिमम सामर्थ्य पे ही करेंगे, कोई भी काम करेंगे तो किस पे करेंगे, मैक्सिमम सामर्थ्य पे। अब समझिएगा, अब मैक्सिमम सामर्थ्य के लिए क्या करते हैं, इसमें का पूरे को देखिए, मैक्सिमम सामर्थ्य के लिए क्या करेंगे, इसमें का हम पूरा इधर का डिसेंडिंग पार्ट को मिटा देते हैं, यानी पूरे को इधर को कैसे कर देंगे हम, स्ट्रेट कर देंगे मैक्सिमम तक। कैसे कर देंगे हम, स्ट्रेट, कैसे कर देंगे, स्ट्रेस, या फिर, फिर इसका हम एक अलग ही बनाते हैं। अब समझिएगा, अब क्या बनाएंगे हम, सिर्फ उसमें का इधर क्या था आपका, स्ट्रेन था, इधर स्ट्रेस था, इधर क्या था आपका, स्ट्रेन था। अब उसमें कम सिर्फ डिजाइन स्ट्रेस बना रहे हैं। अब देखिएगा क्या बना रहे हैं, डिजाइन। देखिए यहाँ कितना मिला था, ऐसा ही था आपका, है ना। ये कितना था आपका stress, stress zero point four five F C K, है ना। कितना था आपका, zero point four five F C K. हम कह सकते हैं design, design stress strain curve of concrete. ये क्या हुआ आपका, design stress strain curve of concrete. जितना भी कर्व बना रहा है आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है, यहीं से आपका चैप्टर शुरू हो जाता है। अब देख रहे होंगे कि कितना टिपिकल टिपिकल आ रहे हैं वर्ड आपके। तो क्या है, design stress strain curve of concrete. ये कितना हो गया आपका, design strain four five F C K. यहाँ पर कितना विकृति मिलता है आपका, जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो। कितना विकृति मिलेगा आपका, जीरो पॉइंट जीरो जीरो दो। अब इसी को क्या करेंगे हम, कोई भी काम कहाँ करते हैं, डिजाइन स्ट्रेस पे। अब इसी विकृति को क्या करते हैं हम, आगे बढ़ा देते हैं। मैक्सिमम कितना विकृति जा सकते हैं, zero point zero zero three five. ये I S code कहता है कि क्या करेंगे हम, अल्टीमेट की स्ट्रेस का जितना विकृति आएगा उतने पर स्ट्रेस को रोक देंगे।
अब उसके आगे एकदम स्ट्रेट कर देंगे, डिसेंडिंग नहीं करेंगे, एकदम क्या चला जाएगा, कहाँ तक जाएंगे, zero point zero zero three five विकृति तक। तो कंक्रीट में या फिर संपीड़न में अधिकतम विकृति कितना हो सकता है, zero point zero zero three five. कितना हो सकता है आपका, zero point zero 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 three five. ये आपका design stress curve of concrete का है, design strength दशमलव चार पाँच एफ सी के। अब हम देखेंगे, अभी आप आरसीसी का एकदम बेसिक पढ़ रहे हैं। अब देखिएगा stress strain curve of stress strain curve of steel, यानी स्टील के लिए प्रतिबल विकृति आरेख। स्टील में प्रतिबल, अब देखिएगा कंक्रीट का जैसे जितना भी प्रतिबल विकृति आरेख था पूरा कंप्रेशन के अंतर्गत था, इसमें पूरा टेंसाइल के अंतर्गत होता है। एक क्या हो जाएगा आपका स्ट्रेन, एक क्या हो जाएगा आपका स्ट्रेस। देखिए इसमें कैसे बनता है, देखिए ऐसा बनता होगा, आप लोग पढ़ेंगे ये स्वयं में ऐसा बनता होगा, ठीक है। माइल्ड स्टील का stress strain डायग्राम कैसा बनेगा, ऐसा बनेगा। लेकिन इसमें हम क्या करेंगे, अध्ययन में सुविधा के लिए कैसे बनाएंगे, यहाँ से एक स्ट्रेट लाइन खींचेंगे और ऐसा बना देंगे। ये क्या था आपका, ये आपका अभिलाक्षणिक सामर्थ्य है ना, ये क्या है आपका अभिलाक्षणिक, ये क्या है आपका अभिलाक्षणिक सामर्थ्य, यानी एफ वाई, क्या है आपका एफ वाई। अब बताइए हम क्या बताए थे कि स्टील में क्वालिटी कंट्रोल हमको नहीं करना होता है, स्टील में क्वालिटी कंट्रोल आपका फैक्ट्री से ही होकर आता है, इसलिए इसमें हम किसी चीज़ का भाग नहीं देंगे, इसमें हम डायरेक्ट मटेरियल के सुरक्षा गुणांक से भाग देंगे। तो कितना आ जाएगा, यहाँ जाएगा design stress है ना, design stress strength, design strength कितना आ जाएगा समझिएगा, एफ वाई एक दशमलव एक पाँच आठ सात एफ वाई है ना। आपका स्टील के लिए सुरक्षा, आंशिक सुरक्षा गुणांक कितना होता है, एक दशमलव पाँच, एक दशमलव एक पाँच, तो आ जाएगा दशमलव आठ सात एफ वाई। अब समझिएगा कंक्रीट के लिए कितना मिला था, देखिए एक मिला था यहाँ एफ सी के यानी अभिलाक्षणिक सामर्थ्य, एक उसके नीचे मिला था संरचनात्मक सामर्थ्य, एक क्या मिला था डिजाइन, तो यहाँ मिला था डिजाइन, यहाँ एक चीज़ और से भाग दिए थे, लेकिन इसमें डायरेक्ट इससे दे रहे हैं। तो ये वाला जो गैप है, ये सामर्थ्य कौन सा, किसके लिए सामर्थ्य घटाए हैं, क्वालिटी कंट्रोल के लिए, क्योंकि ये आपका लैब में बना हुआ था, लेकिन हम उतना क्वालिटी कंट्रोल फील्ड में नहीं दे सकते, तो डेढ़ से भाग दिए थे। और ये वाला भाग किस किसके लिए दिए थे, सुरक्षा गुणांक के लिए, तो इसमें यही वाला डायरेक्ट भाग दे दिए हैं सुरक्षा गुणांक वाला, ये वाला भाग उसमें नहीं, यानी दो बार भाग नहीं दिए। क्यों? क्योंकि स्टील का क्वालिटी कंट्रोल हम खुद नहीं करते, वो फैक्ट्री में बन के आता है।